गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर एडमिशन फॉर्म भरने के लिए आपको सिंपल सा क्या करना है, अपनी एसएसओ के अंदर लॉगिन करना है। यदि आपके पास एसएसओ आईडी नहीं बनी हुई है तो मैं एक वीडियो दे रहा हूँ यहाँ पे आई बटन यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर, वहाँ पे फुल प्रोसेस बताया कि आप एसएसओ आईडी कैसे बना सकते हैं। एसएसओ आईडी में लॉगिन करने के बाद में यहाँ आपके सामने अदर ऐप का एक ऑप्शन मिलेगा। अदर ऐप में आपको लिखना है डी, जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आ जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ कॉलेज एजुकेशन। आपको यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं click here to apply form, इसके ऊपर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद में आपको अपनी कॉलेज सेलेक्ट करनी है जिस कॉलेज के अंदर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, तो हम उस कॉलेज को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे लिखा आ रहा है कि आप राजस्थान के मूल निवासी है, हाँ हम हैं, तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जन आधार कार्ड नंबर डालेंगे। जन आधार नंबर डालने के बाद में गेट डिटेल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में जितने सदस्य होंगे जन आधार कार्ड के अंदर उन, उनकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। जिस सदस्य का आप आवेदन करना चाहते हैं हम उसके चेक मार्क पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो ओटीपी जाती है हमारे जो भी जन आधार कार्ड के साथ सदस्य में जुड़े मोबाइल नंबर के अंदर ओटीपी जाएगी। ओटीपी को हम यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद में वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे। ओटीपी को एंटर करने के बाद में आपको वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। मैं आपको बेसिक क्वालिफिकेशन एग्जाम यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, जिससे भी आपने ट्वेल्थ की है उससे उसका आपको बोर्ड वो सेलेक्ट करना है। जैसे हमने राजस्थान बोर्ड से की है तो आपको बता दूं जो यहाँ पे 2022, 23, 24 के अंदर जिन्होंने बोर्ड परीक्षाएं पास की है वही यहाँ पे एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं, वरना कोई भी यहाँ पे एडमिशन फॉर्म नहीं भर सकता। जैसे मान लो किसी ने 2021 के अंदर जो है ट्वेल्थ की है तो वो फॉर्म नहीं भर सकता। यहाँ पे दोस्तों रोल नंबर डालना है। रोल नंबर डालने के बाद में एप्लीकेंट का फर्स्ट अल्फाबेट डालना है यहाँ पे। जैसे मान लो नाम हो गया, नाम के अंदर फर्स्ट जो आपका वर्ड आता है वो डालना है। इसके बाद फादर का भी वो सेम करना है। फिर पासिंग ईयर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, जैसे 2022 की कर रहे हैं हम, 2022 के अंदर ट्वेल्थ पास किए तो वो करेंगे। इसके बाद में दोस्तों कैप्चर कोड फिल करने के बाद में आपको गेट डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपकी ट्वेल्थ की डिटेल्स आ जाती है कि आपका नाम ये है, फिर फादर नेम ये है और कैटेगरी क्या है और कितने आपको मार्क्स ऑप्ट हुए है। हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे, हमारी डिटेल सब सही है तो हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों यस के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स के ऊपर भेज दिया जाता है। यहाँ पे सारी की सारी पर्सनल डिटेल्स आपको फिल करनी है। जैसे मान लो एप्लीकेंट का नाम हो गया, फादर नेम हो गया, यहाँ पे मदर नेम हो गया। ये काफी डिटेल्स तो ये ले लेता है आपके जन आधार कार्ड या फिर आपके मार्कशीट से। और यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कि are you single child girl, तो है तो यस के ऊपर क्लिक करनी है, वरना नो के ऊपर क्लिक करनी है। Date of birth, date of birth यहाँ पर आपको फिल करनी है। कई बार जन आधार कार्ड से भी आ जाती है और ये मोबाइल नंबर भी जन आधार कार्ड से आ जाता है। ईमेल एड्रेस आप फिल कर सकते हैं, वरना फिल करना ही है आपको ईमेल एड्रेस। उसके बाद वोटर आईडी कार्ड है तो फिल कर सकते हैं, वरना आप ये ऑप्शनल है फिल करो ठीक है, वरना छोड़ सकते हो। उसके बाद आधार नंबर यहाँ पे और जन आधार कार्ड नंबर यहाँ पे। इसके बाद में आपकी कैटेगरी, अब यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी आपकी सेलेक्ट ही रहेगी क्योंकि आपका पहले से लॉक रहेगा जन आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। इसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप क्रीमी लेयर में आते हैं कि नहीं आते, हम नहीं आते, नो के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही नो के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको डेट पूछेगा आपके कास्ट सर्टिफिकेट की, वो आपको डेट यहाँ पे फिल करनी है। जो भी आपकी डेट है वो आपको यहाँ पे फिल करनी है अपने कास्ट सर्टिफिकेट की। तो हमने डेट फिल फिल कर देता हूँ। उसके बाद में कास्ट सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे कास्ट आती है इनमें से है तो ठीक है, वरना आप अदर के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे कास्ट आप फिल कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे कहा गया आप दिव्यांग है नहीं है है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे तो है तो किस प्रकार के वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे, क्या आप माइनर है माइनर है, अल्पसंख्यक है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे। यस के ऊपर क्लिक करोगे तो आपसे धर्म पूछा जाएगा, आप किस तरह के अल्पसंख्यक है। हम नो के ऊपर क्लिक करेंगे, आप राजस्थान पुलिस के अंदर है या फिर कोई डिफेंस के अंदर है है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। और बीपीएल आपका बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। यस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप किस प्रकार की बीपीएल है, नो के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे देखो migrate of Kashmir village and Kashmir Pandit, Kashmiri Hindu family, वहाँ से आप माइग्रेट हुए माइग्रेट हुए तो आप यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना आप नो के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में are you are you resident of Assam है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। क्या आप स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयर है, है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में have you lost any of the parents, मतलब फादर मदर या हस्बैंड कोविड नाइन्टीन के अंदर किसी को आपने खोया है, आप किसी की मौत हुई है, है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। क्या आप अल्प या आय वर्ग, लघु सीमांत, लघु सीमांत किसान और खेतीहर श्रमिक से है, है तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे, वरना नो के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी एड्रेस डिटेल्स फिल करनी है। इसके अंदर यदि आप इंडियंस हैं तो इंडियंस फिल करेंगे, इंडियंस ही होंगे, इंडियंस आपको फिल करना है। इसके बाद में क्या आप राजस्थान के निवासी है जिसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपका यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट हो जाता है, ये सारी डिटेल सेलेक्ट हो जाती है। इसके बाद में आपको यहाँ पे अपना एड्रेस आपको फिल कर लेना है। मैं एड्रेस फिल कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे एड्रेस फिल कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये है प्रेजेंट एड्रेस और ये है परमानेंट एड्रेस। यदि प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो हम कॉपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ का डाटा यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। अब दूसरा यहाँ पे आपको चार नंबर पॉइंट क्या है कि क्लेम फॉर बोनस मार्क। यदि आप क्लेम करना चाहते हैं बोनस मार्क तो यस के ऊपर क्लिक करेंगे करेंगे तो यहाँ पे बोनस टाइप क्या रहने वाला है, किस तरीके से आप जो है बोनस मार्क जो है आप क्लेम करने वाले हैं, एनसीसी सर्टिफिकेट, एनएसएस सर्टिफिकेट। हम दोस्तों यहाँ पे कुछ भी क्लेम नहीं कर रहे तो हम नो के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको सेकेंडरी की डिटेल्स फिल करनी है। ट्वेल्थ की तो आपकी ऑटोमेटिकली डिटेल्स फिल हो जाती है। यहाँ पे आपको रिजल्ट सिर्फ शो करना है, यहाँ पे पास है, यहाँ पे जो भी है रिजल्ट शो करना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, जिस बोर्ड से दसवीं की है, यहाँ पे रोल नंबर डालना है। रोल नंबर डालने के बाद में यहाँ पे आपको नाम डालना है स्कूल का, फिर आपका किस ईयर आपने पास किया, जैसे मान लो यहाँ पे 2022 के अंदर ये है तो 2020 के अंदर यहाँ पे टेंथ की है। इसके बाद में यहाँ पे कितने मार्क्स आए टोटल, सात सौ, सात सौ में से आए ना, सात सौ में से कितने आए, सात सौ में से यहाँ पे कितने मान लो थ्री एट थ्री, मतलब परसेंटेज आपके पीछे आ गए। इसके बाद में क्या है, पास है, जो आपको रिजल्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट है, वो यहाँ पे क्या आपको तो कौन से सब्जेक्ट है जो कि यहाँ पे ट्वेल्थ के अंदर आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में ऑप्ट हुए थे, यहाँ पे आपको वो सेलेक्ट करना है। जैसे मान लो मैं कर लेता हूँ जियोग्राफी, यहाँ पे जो ऑप्शनल है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में नीचे की तरफ क्या किस चीज के लिए अप्लाई करें, कौन सी क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हो आप इस कॉलेज के अंदर, तो हम करें बी ए पार्ट वन। इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे डिटेल्स डालनी है अपने सब्जेक्ट की। इसके अंदर आप कौन सी जनरल इंग्लिश, यहाँ पे जनरल हिंदी सेलेक्ट करेंगे, हम जनरल हिंदी सेलेक्ट करेंगे।
इसके बाद में आपको एक कॉम्बिनेशन ग्रुप सेलेक्ट करना है। जैसे हम यहाँ पे जो है हिंदी लिटरेचर का एक ग्रुप सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके अंदर जो भी सब्जेक्ट आएंगे वो आपको सेलेक्ट करना है। मैं कॉम्बिनेशन ऐड कर रहा हूँ। यदि इनमें से कोई आपको सब्जेक्ट ऑप्ट नहीं होता है तो आप दूसरा सब्जेक्ट भी हम कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। जैसे जियोग्राफी वाला मैं सब्जेक्ट है यहाँ पे ले रहा हूँ, तो मैं दो जो सब्जेक्ट है वो सेलेक्ट कर रहा हूँ। यदि मुझे ये हिस्ट्री, हिंदी लिटरेचर और पॉलिटिकल साइंस वाला मुझे जो है ऑप्ट नहीं होता है तो मैं दूसरा भी क्लेम कर सकता हूँ, मुझे दूसरा भी मिल सकता है यदि उसके अंदर क्या ऑफर सब्जेक्ट प्रायोरिटी क्या रहने वाली है, तो इकोनॉमिक को आप क्या प्रायोरिटी देंगे, तो आप जो है जिस हिसाब से आप सेट करते हो उस हिसाब से सेट कर सकते हो। एक नंबर पे आप सेट करते हो उस हिसाब से कर सकते हो। नंबर्स बाय आपको सेट करना है, आप किसको ज्यादा प्रायोरिटी देते हो। अदर डिटेल्स के अंदर आपको पेरेंट्स के बारे में बताना है, पेरेंट्स क्या काम करते हैं, मतलब उनका क्या ऑक्यूपेशन है, पेरेंट्स का ऑक्यूपेशन एड्रेस क्या है, उसके बाद में पेरेंट्स का मोबाइल नंबर है, पेरेंट्स का फ़ोन नंबर और हो सकता है, alternative mobile number, annual income क्या है, इनकम स्टेटस क्या है, मतलब आप समझ सकते हैं कि आ, वो यहाँ मतलब इनकम टैक्स फाइल करते हैं नहीं करते हैं, नॉन इनकम टैक्स पेयर है या नहीं है। यहाँ पे उसके बाद में यहाँ पे आपका नॉमिनी फॉर इंश्योरेंस पॉलिसी किसको रखना चाहते हैं नॉमिनी, वो डिटेल्स फिल करनी है। जैसे मान लो फादर को रखते हैं, फादर को सेलेक्ट करना है। इसके बाद में give priority to activities to choose the in college, मतलब कौन सी आप जो एक्टिविटी चूज करना चाहोगे, एनसीसी या फिर एन एस एस एस, यहाँ पे आप हर चीज़ सेलेक्ट कर सकते हो, एक एक सेलेक्ट कर सकते हो आपको जो पसंद आती है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आपको सेलेक्ट करना है आपका पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपके पास है, आप किससे यहाँ पे ट्रेवल करते हो। यहाँ पे हम नो के ऊपर क्लिक करेंगे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से। Are you interested in certificate diploma skills course along with your degree course, क्या आप डिप्लोमा स्किल कोर्स भी साथ में लेना चाहते हैं, इस डिग्री के लेना चाहते हैं, यस के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद are you interested in online, आप जो इनको पसंद आए आप यस कर सकते हो, वरना नो के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है। बाकी अब यहाँ पे आप दोस्तों बैंक डिटेल्स फिल करनी है जो रिफंड के लिए, इनकेस आपका कुछ रिफंड करती है कॉलेज, उसके अंदर आपका बैंक अकाउंट जरूरी होगा। उसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं बैंक अकाउंट नंबर डालना है, बैंक अकाउंट होल्डर नाम, बैंक का नाम, जो भी बैंक है यहाँ पे दिख जाती है इसके अंदर। उसके बाद में आपको ब्रांच नेम ये सब कुछ डालने के बाद में यहाँ पे
हम डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। पहला एप्लीकेंट फोटो जो 100 से डेढ़ सौ के के बीच में साइज रहने वाली है, जहाँ पे आपने डॉक्यूमेंट रखा है वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पे सिग्नेचर है वो सेलेक्ट करना है, मैं यहाँ से सिग्नेचर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में फ्रंट पेज पासबुक का वो सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है। तो दोस्तों मैंने घोषणा पत्र अपलोड किया है, कास्ट सर्टिफिकेट की जगह आप घोषणा पत्र भी अपलोड कर सकते हैं, जो कि यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, यहाँ पे मैं दोस्तों क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पे जो डिक्लेरेशन है वो एक्सेप्ट कर लूंगा। इसके बाद में आपका कोई सजेशन है वो यहाँ देख सकते हैं, वरना आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। फिर दोस्तों आप पेमेंट पेज पर पहुंच जाते हैं, यहाँ से आपका दस रुपये आपको पे करना है। मैं यहाँ पे दोस्तों बैंक सेलेक्ट करूंगा, पेटीएम, यहाँ पे दो नंबर आप सेलेक्ट करेंगे, नेट बैंकिंग नहीं, दो नंबर पर आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं पेटीएम का पेमेंट गेटवे आ जाता है। इसके अंदर हमें जो है पेटीएम क्यू आर कोड का भी ऑप्शन आएगा, लगभग यहाँ पे आपको बताऊँ क्यू आर कोड का ऑप्शन आ गया। हम क्यू आर कोड से यहाँ पे जो है स्कैन कर लेंगे, दस रुपये का पेमेंट यहाँ पे कर लेंगे। दस रुपये का हमने पेमेंट है वो सक्सेसफुली कर दिया। यहाँ पे फिर से रीडायरेक्ट किया जा रहा है एप्लीकेशन फॉर्म पर। तो यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है हमारे सामने, इसको आप प्रिंट कर सकते हैं। तो हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। आप कुछ इस तरीके से जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.